हेलो भाई, क्या हाल चाल। तो भाई आज की इस वाली वीडियो में अपन बात करने वाले हैं महिंद्रा thar 5 door के बारे में। तो भाई काफ़ी लोगों की तो ये ड्रीम कार होगी और काफ़ी लोग इस गाड़ी के लिए रुके हुए भी होंगे। तो भाई आज की इस वाली वीडियो में आपको जो जो डाउट्स है महिंद्रा thar 5 door के बारे में सब क्लियर करने वाला हूं। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। तो भाई चलते हैं इस गाड़ी की तरफ। तो भाई सबसे पहले अपन इस गाड़ी की टाइमलाइन डिसाइड कर लेते हैं। तो भाई आपको तीन टाइमलाइन शो हो रही होगी नीचे। इसमें से भाई सबसे पहला पार्ट ये होने वाला है कि भाई गाड़ी में क्या क्या चेंजेस होने वाले हैं, दूसरा कि भाई गाड़ी कब तक लॉन्च हो जाएगी, और तीसरा प्राइस। सबसे पहले की बात कर लेते हैं तो भाई गाड़ी में क्या क्या चेंजेस होने वाले हैं। सबसे मेजर जो चेंज है इस गाड़ी का वो की है इसकी लेंथ। लेंथ बढ़ने वाली है, गाड़ी की हाइट भी सेम रहेगी और विथ भी सेम रहेगी, क्योंकि भाई लास्ट रो इस गाड़ी में नहीं देखने को मिलने वाली, थर्ड रो आपको इस गाड़ी में नहीं देखने को मिलने वाली। ये सिर्फ इस गाड़ी का बूट बढ़ाएगी, क्योंकि भाई थार में सबसे ज़्यादा प्रैक्टिकलिटी का इश्यू था, गाड़ी कैपेबल भी थी और भाई दबंगई भी गाड़ी में काफ़ी थी, पर गाड़ी में कोई प्रैक्टिकलिटी नहीं थी, उसकी वजह से तो अब इस गाड़ी की आपको थर्ड रो देखने को नहीं मिलने वाली है। सेकंड रो में आपको लेग स्पेस काफ़ी अच्छा देखने को मिलने वाला होगा, मैं क्लिप्स आ रही होगी आपको साइड में। और जो एक मेजर चेंज है वो जो कि है इसका प्लेटफॉर्म। प्लेटफॉर्म जो है आपको scorpio एन का प्लेटफॉर्म इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। Four by four, four by two, diesel, automatic, manual, petrol वगैरह ये सब आपको इस गाड़ी में ऑप्शंस देखने को मिलने वाले हैं। और दोस्तों आपको जो scorpio एन का प्लेटफॉर्म देखने को मिलने वाला है उसकी वजह से गाड़ी की बाउंसीनेस भी कम हो जाएगी, गाड़ी स्टेबल भी हो जाएगी, ब्रेकिंग भी अच्छी हो जाएगी। ब्रेकिंग क्यों? क्योंकि भाई इसको आप फोर डिस्क मिलने वाले हैं, जो कि भाई एक काफ़ी अच्छा फैक्टर ऐड हो जाता है गाड़ी का कंफर्ट में। और आप इस गाड़ी को एक तरीके से कह सकते हो कंफर्टिश ऑफ रोडर आप इस गाड़ी को कह सकते हो, क्योंकि भाई कंफर्ट भी होने वाला है, ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटी भी होने वाली है। तो भाई एक गाड़ी ये काफ़ी कंप्लीट पैकेज हो जाती है एक तरीके से। ग्राउंड क्लियरेंस भी बढ़ने वाली है इस गाड़ी की, क्योंकि भाई गाड़ी लंबी हो जाएगी तो भाई अड़ने का डर रहेगा, तो ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी अच्छी इस गाड़ी की बढ़ने वाली है। एक जो चेंजेस इस गाड़ी में देखने को मिलेगा वो है इस गाड़ी के नाम का। भाई जहाँ जहाँ गाड़ी का नाम था वहाँ वहाँ महिंद्रा ने कवर कर दिया है। तो भाई नाम डेफिनेटली इस गाड़ी का चेंज होने वाला है। क्या नाम होगा उसको तो अभी अपन अज्यूम नहीं कर सकते हैं, पर नाम डेफिनेटली इस गाड़ी का चेंज होने वाला है। और एक चेंज हो रहा है जो कि है इसके स्टीयरिंग व्हील का। स्टीयरिंग व्हील भी चेंज होने वाला है। एक्सपेक्टेड है कि भाई scorpio एन में आता है वैसा स्टीयरिंग व्हील आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। तो भाई गाड़ी काफ़ी धमाल करने वाली है। ये हो गई भाई अपने चेंजेस क्या क्या होने वाले हैं। एक चेंजेस और है जो कि है इसके अलॉय व्हील्स का। अलॉय व्हील भी चेंज होने वाले हैं, जो अपने को थार में आते हैं वैसे अलॉय व्हील्स नहीं, दूसरे अलॉय व्हील आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों अपन इस गाड़ी की launch date के बारे में। तो भाई लॉन्च इस गाड़ी के इसी साल 2023 में ही होने वाला है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि भाई जहाँ जहाँ आप गाड़ी की टेस्टिंग देखोगे तो भाई गाड़ी रेडी टू प्रोडक्शन वर्जन है।
मतलब जो गाड़ी के जो पैनल्स वगैरह है पूरे बने हुए हैं और गाड़ी को सिर्फ प्रोड्यूस करना है, तो महिंद्रा इसी साल के एंड तक लॉन्च कर देगा। जनरली बताऊं तो महिंद्रा आपको जो है नेशनल डेज पे गाड़ियाँ लॉन्च करता है, तो इंडिपेंडेंट डेज ऐसे डेज हो गए, नेशनल डेज जो होते हैं उसी डेज पे ही गाड़ियाँ लॉन्च करता है। तो भाई ये गाड़ी भी कुछ उसी समय पे ही लॉन्च होने वाली है। तो भाई जिन जो जो वेट कर रहे थे उनका वेट काफ़ी जल्द ख़त्म होने वाला है इस गाड़ी का। और गाड़ी में जो डिलीवरीज़ है वो भी ढंग से हो जाएगी, क्योंकि अब जो है सेमीकंडक्टर की चिप शॉर्टेज काफ़ी हद तक सॉल्व हो चुकी है। ये भी काफ़ी अच्छा फैक्टर एक है, जो जो वेट कर रहे थे भाई उनको जो गाड़ियाँ है काफ़ी जल्दी मिलने वाली है। अब फाइनल बात कर लेते हैं अपन इस गाड़ी के बारे में, जो कि है रोकड़ा। कितना पैसा आपको इस गाड़ी को ख़रीदने के लिए देना पड़ेगा। जनरली अपन बात करें तो इस गाड़ी की स्टार्टिंग 11.99 मतलब 12 लाख से स्टार्टिंग होने वाली है। हाईएस्ट टू हाईएस्ट इस गाड़ी का प्राइस जाने वाला है 24 लैक्स ऑन रोड तक। तो भाई काफ़ी अच्छा पैकेज होने वाला है ये। और आज की इस वाली वीडियो में इतनी ही था। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो भी लाइक कर दीजिएगा। सारी डिटेल्स मेरे हिसाब से मैंने आपको बता दी है, कुछ कमी रही हो तो आप बता सकते हैं मुझे कमेंट्स में। तो आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। Thank you so much.